तो चलिएगा दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel CGPSC ADDA में। मेरा नाम अजीत कुमार दास है। दोस्तों, वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि कल पूरे दिन भर हमारे प्रदेश में कुछ बेहद इंपॉर्टेंट इंसिडेंट्स वगैरह हुए हैं, जिसके पश्चात देखिएगा हमारे प्रदेश में भर्तियों को आगे बढ़ाने या फिर कह लीजिए भर्तियों को शुरू करवाने हेतु शासन के क्या प्रयास वगैरह है, क्या मंशा वगैरह है, सब कुछ साफ होती है। क्या है पूरा माजरा काफ़ी डिटेल में इस वीडियो के माध्यम से हम लोग देखने वाले हैं, तो आप इस वीडियो पर लास्ट तक जरूर बने रहिएगा, तभी आप चीज़ों को समझ पाएंगे। साइड में देखिएगा दोस्तों, कुछ ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स वगैरह मैं आपको शो करते हुए चलूँगा और उसके माध्यम से हम लोग चर्चा को आगे बढ़ाने वाले हैं। दरअसल देखिएगा दोस्तों, कल सीएम भूपेश बघेल साहब ने पीएम नरेंद्र मोदी साहब को लेटर लिखते हुए निम्नलिखित बातें वगैरह कही हैं। देखिए, इस पर्टिकुलर लेटर में जो की पॉइंट्स वगैरह हैं उन पर ही हम लोग चर्चाएं वगैरह करने वाले हैं, बताते हुए चलता हूं। सबसे पहले देखिएगा दोस्तों, ये कहा है कि छत्तीसगढ़ के कुल आबादी में बत्तीस परसेंट जो आबादी है ये एसटी वर्ग का है, जबकि तेरह परसेंट आबादी एससी वर्ग का है और बयालीस परसेंट आबादी जो है ये ओबीसी वर्ग का है। इसके अतिरिक्त देखिएगा सेकेंडली कहा गया है कि राज्य का चौवालीस परसेंट जो भाग है ये वन आच्छादित है तथा देखिएगा बड़ा भूभाग दुर्गम पहाड़ी क्षेत्रों से घिरा हुआ है, जिस कारण मैदानी क्षेत्रों को छोड़कर बाकी क्षेत्रों में आर्थिक गतिविधियां वगैरह करने में काफ़ी कठिनाइयां होती हैं। प्लस आरबीआई के वर्ष दो हज़ार बारह के रिपोर्ट के अनुसार छत्तीसगढ़ राज्य में गरीबों की संख्या सर्वाधिक है। यहाँ पर देखिएगा वर्ष दो हज़ार बारह का जो है डेटा यहाँ पे प्रेजेंट किया गया है। हालांकि देखिएगा यहाँ पे जो फैक्ट्स वगैरह बताए गए हैं बहुत कुछ मैच करते हैं यहाँ पे कंवर कमेटी के रिपोर्ट पर, तो देखिएगा वो सब चीज़ें यहाँ पे मेंशन की गई है। इसके अतिरिक्त देखिएगा तीसरा पॉइंट यहाँ पे ये कहा गया है कि वर्ष दो हज़ार तेरह में अट्ठावन परसेंट आरक्षण सिस्टम जो हमारे प्रदेश में लागू कर दिया गया था, जिसके तहत देखिएगा एसटी वर्ग को बत्तीस परसेंट आरक्षण मिलता था, एससी वर्ग को बारह परसेंट का आरक्षण मिलता था, जबकि ओबीसी वर्ग को यहाँ पे चौदह परसेंट का आरक्षण वगैरह दिया जाता था। जबकि वर्ष दो हज़ार बाईस में हाईकोर्ट ने इसको असंवैधानिक वगैरह घोषित कर दिया था, आपको पता है। इसके लिए देखिएगा वर्ष दो हज़ार बाईस में ही छत्तीसगढ़ विधानसभा द्वारा नया आरक्षण संशोधन विधेयक जो है जनसंख्या के आधार पर जो है लाया गया था, जो कि देखिएगा विधानसभा से सर्वसम्मति से पारित भी हो चुका था, जिसके तहत देखिएगा एसटी वर्ग को बत्तीस परसेंट का आरक्षण मिलता था, जबकि एससी वर्ग को तेरह परसेंट का, ओबीसी वर्ग को सत्ताईस परसेंट का और ईडब्ल्यूएस वर्ग को चार परसेंट का यहाँ पे आरक्षण वगैरह मिलता था। यानी कि कुल मिलाकर हम लोग कह सकते हैं कि इस पर्टिकुलर विधेयक के माध्यम से जनसंख्या के आधार पर यहाँ पे आरक्षण वगैरह देने का प्रावधान वगैरह रखा गया था। प्लस देखिएगा सेवेंटी सिक्स परसेंट का आरक्षण वगैरह दिया गया था। हालांकि देखिएगा दोस्तों, एक पॉइंट मैं आपको क्लियर कर देता हूँ, साइड में देखिएगा यहाँ पे हमारे पड़ोसी स्टेट यानी कि महाराष्ट्र में देखिएगा मराठा वाला आंदोलन काफ़ी ज़्यादा हाईलाइट हुआ था, उसका भी मैं आपको जजमेंट वगैरह बताते हुए चलता हूँ। साइड में देखिएगा ऑर्डर वगैरह रखा गया है। यहाँ पर देखिएगा मुख्य रूप से मेंशन किया गया है कि यदि जातिगत आबादी जो है ये पचासी परसेंट भी क्यों ना हो तो भी देखिएगा आरक्षण का जो पैमाना है या फिर लिमिट कह लीजिए ये पचास परसेंट के अंदर ही रहेगा, उसके पार नहीं जाएगा। इस पर्टिकुलर जजमेंट में ये चीज़ को क्लियर किया गया था। इसके अतिरिक्त देखिएगा दोस्तों, इस पर्टिकुलर लेटर में आरक्षण की सीमा को पचास परसेंट पार करने का उल्लेख करते हुए माननीय सुप्रीम कोर्ट के दस परसेंट ई डब्ल्यू एस आरक्षण का एग्जाम्पल वगैरह भी दिया गया है। प्लस देखिएगा हाल फिलहाल में झारखंड एवं कर्नाटक विधानसभा में आरक्षण की सीमा को 50 परसेंट पार करने के जो प्रस्ताव वगैरह पारित किया गया है, उसका भी एग्जाम्पल दिया गया है। हालांकि देखिएगा दोस्तों, झारखंड गवर्नमेंट ने थोड़ा बहुत जो है यहाँ पे ढील दिया है और बीच का रास्ता निकाला है अपने प्रदेश के युवाओं के भविष्य को देखते हुए। इस चीज़ का उल्लेख यहाँ पे कहीं पे भी नहीं किया गया, ये भी बता देता हूँ। इसके अतिरिक्त देखिएगा दोस्तों, लास्ट में तमिलनाडु एवं पूर्वोत्तर के कई राज्य जहाँ आरक्षण जो है 50 परसेंट सीमा से अधिक है, इनका उल्लेख करते हुए एवं छत्तीसगढ़ राज्य की विशेष परिस्थितियों को देखते हुए संशोधित आरक्षण प्रावधान को भारतीय संविधान के नौवीं अनुसूची में शामिल करने का अनुरोध वगैरह किया गया है। साथ ही साथ देखिएगा दोस्तों, इस पर्टिकुलर लेटर को हमारे प्रदेश के सीएम साहब ने अपने TWITTER हैंडल में भी शेयर किए हैं और उसी दौरान देखिएगा राहुल गांधी जी ने भी एक ट्वीट किया था जिसमें आरक्षित वर्ग को उनके आबादी के अनुसार आरक्षण वगैरह मिलना चाहिए, प्लस आरक्षण की सीमा जो है या फिर कैपिंग जो है ये 50 परसेंट के पार होनी चाहिए, इसका उल्लेख किया गया है। और इन दोनों ही ट्वीट्स के जब आप टाइमिंग वगैरह देखेंगे तो देखिएगा दोनों आसपास की टाइमिंग में पोस्ट किया गया है, यानी कि देखिएगा तैयारी वगैरह पहले से ही हो चुकी थी। अब लास्ट में देखिएगा दोस्तों, जो लेटर वगैरह जो है हमारे देश के पीएम साहब को जो भेजा गया है, इसका पूरा सार वगैरह क्या निकलता है, इस पर भी चर्चाएं वगैरह कर लेते हैं। दरअसल देखिएगा दोस्तों, ये जो पाँच साल का कार्यकाल रहा है इस पर्टिकुलर गवर्नमेंट का, इसमें भर्तियाँ वगैरह बहुत अच्छे तरीके से नहीं आई है। ये जो लास्ट का समय था यानी कि इलेक्शन का समय था, उम्मीदें थी कि बहुत सी भर्तियां वगैरह आएंगी क्योंकि हजारों की संख्या में भर्तियां अनाउंस हुई थी, लेकिन देखिएगा उसमें भी बहुत सी बाधाएं वगैरह देखने को मिल सकती हैं। अब ये बाधाएं क्या हैं वो भी बता देता हूँ। दरअसल सबसे पहले देखिएगा दोस्तों, हमारे प्रदेश में जो बहुत लंबे अरसे से 58 परसेंट आरक्षण रोस्टर लागू था, उसको बिलासपुर हाईकोर्ट ने देखिएगा असंवैधानिक घोषित वगैरह कर दिया था। उसके पश्चात भी 76 परसेंट आरक्षण संशोधन विधेयक वगैरह लाया गया। छत्तीसगढ़ विधानसभा से सर्वसम्मति से पारित हुआ और उसके पश्चात देखिएगा नियम अनुसार ये जो पर्टिकुलर विधेयक है ये राज्यपाल साहब के सामने पेंडिंग पड़ा हुआ है। अब आप लोग देखिएगा भली भांति वाकिफ है कि पूरा जो टिकरा है इस पर्टिकुलर विधेयक को रोकने का, ये किन पर फोड़ा गया है आप लोग जानते हैं। इसके पश्चात देखिएगा दोस्तों, अब जो है एक नया प्रयास किया जा रहा है, यानी देखिएगा लेटर वगैरह लिखा गया है यहाँ पे पीएम साहब को कि देखिए ये जो पर्टिकुलर मुद्दा है इसको नौवीं अनुसूची में शामिल किया जाए। अब देखिएगा ये शामिल होगा नहीं होगा आगे देखा जाएगा, लेकिन पुनः जो है टिकरा किन पर फोड़ा जाएगा इससे भी आप लोग भली भांति वाकिफ हैं। हालांकि मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा आप लोग क्या सोचते हैं। तो देखिएगा दोस्तों, कुल मिलाकर देखिए क्या देखने को मिल रहा है कि इस मुद्दे का जो है अब राजनीतिकरण हो रहा है और साथ ही साथ जो है इस मुद्दे को जबरदस्ती का लंबा खींचा जा रहा है। तो इससे देखिएगा स्वाभाविक सी बात है आपकी भर्तियां भी प्रभावित होंगी, यानी कि मुद्दा जितना लंबा खिंचाएगा आपकी भर्तियां जारी होने में भी उतनी लेट लतीफ़ी होंगी। इस चीज़ के लिए तैयार रहिएगा। यानी कि अब जो है ये मुद्दे का सोल्यूशन कुल मिलाकर आपको कहां से मिलना है, माननीय सुप्रीम कोर्ट से ही मिलना है। इसका देखिएगा कहीं से भी आपको कोई भी रिलीफ नहीं मिल सकता है। तो देखिएगा दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से मुख्य रूप से यही सब जानकारी मैं आप लोग के साथ साझा करना चाहता था। बाकी बता दूं यहाँ पे मैंने जितने भी स्लाइड्स वगैरह आपको शो किए हैं, यदि आप इनके पीडीएफ वगैरह प्राप्त करना चाहते हैं तो इसे आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप में प्राप्त कर पाएंगे। और अगर आप हमारे टेलीग्राम के साथ नहीं जुड़े हुए हैं तो उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, साथ साथ कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। तो जस्ट उस लिंक को क्लिक करिए, हमारे टेलीग्राम के साथ जुड़ जाइए, उन समस्त पीडीएफ्स को वहाँ पर आप डायरेक्टली प्राप्त कर पाएंगे। तो दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस वीडियो को अधिक से अधिक साथियों के बीच में शेयर भी कर दीजिएगा ताकि उनको भी हेल्प हो सके। Thank you so much.